सो हेलो एवरीवन, मैं हूं shivam dwivedi और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल gyanoday ke guru ji. मेरे प्यारे बच्चों, एक बार मुझे बताइएगा क्या आपको मेरी आवाज़ आ रही है और क्या आप सभी मुझे सही से सुन पा रहे हैं या नहीं? क्या आप सभी को मेरी आवाज़ आ रही है मेरे प्यारे बच्चों? चलिए बहुत बढ़िया। तो हमें उम्मीद है कि आप सभी को मेरी आवाज़ आ रही होगी और सारे के सारे मुझे सुन भी पा रहे होंगे। Good evening all of you my dear. तो आज के इस सेशन में हम लोग क्या करने वाले हैं, आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि आज के इस सेशन में सर यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं साबुन और अपमार्जक को। क्या होता है साबुन और अपमार्जक किसे कहते हैं, साबुनीकरण अभिक्रिया क्या होती है और साथ ही साथ साबुन जो होते हैं ना उनको कैसे बनाया जाता है, इसका फॉर्मूला क्या है, इन सारी चीज़ों को आज के इस सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसा आप सभी बता रहे हैं कि मेरी आवाज़ आ रही है और सारे के सारे सुन भी पा रहे हैं, तो चलिए सभी को सबसे पहले हमारी तरफ से गुड इवनिंग। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। और सभी को पता है कि डेली हम लोग पाँच बजे लाइव रहते हैं अपने इस चैनल पे और आज ही इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर है, है ना। तो साबुन और अपमार्जक को पूरा का पूरा डिस्कस करेंगे। सब कुछ एक ही पिक्चर में लिख पाना संभव नहीं होता है, इसलिए हम यहाँ पे आपको सिर्फ साबुन और अपमार्जक लिख कर दिए हैं, लेकिन साबुन को पूरा खत्म करेंगे। मिसेल अवधारणा क्या होती है, जो चार नंबर का पेपर अक्सर, चार नंबर का क्वेश्चन अक्सर पेपर में रखा होता है, वो भी डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि इतने सारे के सारे टॉपिक आप सभी को मैं पिछले कुछ दिनों में पढ़ा चुका हूं। शायद जितना नंबर आपको दिख रहा है बारह, उतने ही लेक्चर मैं यहाँ पे ले चुका हूं। तो ये सारे के सारे आपको अगर वीडियोस को देखना है तो जाके प्लेलिस्ट से देख सकते हैं, या फिर एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कीजिए, हो सकता है आपको लिंक मिल जाए तो सारे के सारे देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए शुरू करते हैं प्यारे बच्चों। अब यहां पे साबुन और अपमार्जक, पहले इसको अंग्रेजी में जान लेते हैं कि साबुन को अंग्रेजी में सोप कहते हैं और अपमार्जक को अंग्रेजी में डिटर्जेंट कहा जाता है। ठीक है, तो जहां पर भी मैं अपमार्जक या डिटर्जेंट बोलूं समझ जाना दोनों का मतलब एक ही है। अब हम लोग बात करते हैं कि क्या होता है आखिर साबुन। इसकी एक लाइन की डेफिनेशन है, लेकिन खेल बहुत बड़ा है। सबसे पहले यहां पे मैं आप सभी के लिए लेके आया हूं कि साबुन क्या है। अगला पेज में देख लेता हूं साबुन का निर्माण। चलिए बहुत बढ़िया, देखो सबसे पहले इसको हम समझना शुरू करते हैं। हमारे पास लिखा है कि उच्च अणुभार वाले मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवण जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं, हमारे साबुन कहलाते हैं। समझ में नहीं आया, फिर से समझते हैं। देखिए इन्होंने कहा उच्च अणुभार वाले, तो हम कार्बन की लंबी श्रृंखला लेंगे, बहुत लंबी श्रृंखला लेंगे ताकि अणुभार जो है ना वो बहुत ज्यादा बन जाए। मान लीजिए हमने कार्बन कितने ले लिए, सत्रह। कितने कार्बन ले लिए हमने, सत्रह कार्बन ले लिए। और इसके बाद हम क्या करते हैं, सी सत्रह, अब अब हमने हाइड्रोजन कितने ले लिए, ये हो गए हमारे कितने, पैंतीस। सी सत्रह एच पैंतीस, और इसके बाद फिर हमने लिया सी ओ ओ। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये क्या है तो आप इसका आंसर क्या करेंगे? आप ध्यान से देखिए, आपने कार्बोक्सिलिक अम्ल पढ़ा था। मेरी बात अच्छे से समझने की प्लीज और प्लीज मेरे प्यारे बच्चों कोशिश करना। आपने कार्बोक्सिलिक अम्ल पढ़ा था और कार्बोक्सिलिक अम्ल में आपने पढ़ा था कि सी ओ ओ होना चाहिए, सी ओ ओ होना चाहिए, इसके इस तरफ एक बंध होता है और इसके बाद, इसके बाद यहां पे हमारे पास H होता है। यह आपने कार्बोक्सिलिक अम्ल में पढ़ा था। तो चलिए हम एक काम करते हैं, अगर हमने यहां पे H लगा दिया तो ये जो है ना वो क्या बन जाएगा, क्या बन जाएगा बच्चों, एक प्रकार का ये अम्ल ही बन जाएगा, उच्च अणुभार वाला। लेकिन अगर हम यहां से H को हटा दें और इसकी जगह पे हम सोडियम लगा दें तो ये क्या होगा, ये लवण बन जाएगा। बात समझ में आ गई, ये क्या बन जाएगा, लवण बन जाएगा। और यही है हमारा साबुन का सूत्र। इससे सिद्ध होता है कि उच्च अणुभार वाला है, यानी बहुत सारे कार्बन है, सत्रह कार्बन है लगभग सारे के सारे। इसके बाद मोनोकार्बोक्सिलिक अम्ल, मतलब ये हमारे पास सी ओ ओ एक ही बार लिखा होगा, और इसके बाद पोटेशियम और सोडियम लवण हमारे साबुन कहलाते हैं। इसका मतलब अगर हम लोग यहां पे लिखना चाहें सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ और इसकी जगह पे हम के लिख दें तो ये भी हो सकता है साबुन का सूत्र। बात समझ में आ गई। चलिए अभी हम कुछ और समझने की थोड़ी धीरे धीरे कोशिश करते हैं। मान लीजिए हमने आपको बोला कि आप इसका नाम बताइए, हमने पूछा आप इसका नाम बताइए, आपने तुरंत बता दिया कि सर इसको तो हम एसीटेट आयन कहते हैं। हम लोग पिछले छह सात दिनों से यही पढ़ते हुए आ रहे हैं कि इसे एसीटेट आयन कहते हैं। लेकिन अगर मैं बोलूं कि आप मुझे बताइए, हम इतने का नाम आपसे पूछें इसका नाम क्या होगा, तो आप कहेंगे सर जी उसका एसीटेट था, उसी तरीके का कुछ इसका भी नाम होगा। तो इसका जो नाम होता है वो होता है स्टीयरेट। बेटा पहले समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, नहीं तो आपको दिक-, आपके लिए दिक्कत हो जाएगी। स्टीयरेट, ये पूरा स्टीयरेट आयन बन गया।
अब ये सोडियम है, इसके आगे हम सोडियम लिख देंगे तो ये बन जाएगा सोडियम स्टीयरेट। ये पूरा का पूरा हमारा नाम बन गया। बोलो यहां तक क्या आप लोगों को कोई दिक्कत हुई, कोई परेशानी हुई? बहुत अच्छी तरीके से आगे मेरी बात क्लियर समझ। अब उसके बाद इसी तरीके से इसका नाम लिखते हैं। ये क्या, कौन सा आयन है? ये स्टीयरेट है। बेटा समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, पहले आप समझ लीजिए। ये स्टीयरेट है। इसके बाद ये के क्या है? ये है पोटेशियम। तो हमने इसकी जगह पे क्या कर दिया, ये कर दिया बच्चों क्या मैंने, पोटेशियम। ये बन गया हमारा पोटेशियम स्टीयरेट। ये सोडियम स्टीयरेट साबुन हो गया, ये पोटेशियम स्टीयरेट साबुन हो गया। इन दोनों में कोई अंतर क्या है वो आगे चल के हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहां तक तो सभी को समझ में आ गया। अच्छा, अब आपके मन में एक क्वेश्चन आया होगा कि क्या हम सत्रह ही कार्बन ले सकते हैं, क्या हम और कुछ नहीं ले सकते क्या? भाई आपके मन में तुरंत क्वेश्चन आएगा कि क्या हम सत्रह ही कार्बन ले सकते हैं, क्या हम कुछ और नहीं ले सकते? ले सकते हैं, लेकिन उनके नाम क्या होंगे, अलग-अलग होंगे। तो चलिए अभी हम पंद्रह कार्बन लेते हैं। कितने कार्बन लेंगे? पंद्रह। तो ये हमने पंद्रह कार्बन लिया। इस बार हाइड्रोजन क्या लेंगे भाई, पंद्रह है ना, हमने वहां पे कितना लिया था, सत्रह और दो से गुणा करके एक हम लोगों ने जोड़ दिया था। तो यहां पे हम लोग क्या कर देंगे, पंद्रह ले लेंगे। और अगर हम पंद्रह ले लेंगे तो तब भी हम लोग एक जोड़ेंगे, तो सी पंद्रह एच इकतीस, एक जोड़ दिया दो से गुणा करके, फिर सी ओ ओ और यहां पे हमने एन ए लगा दिया। इसी तरीके से हम लिख सकते हैं सी पंद्रह एच इकतीस सी ओ ओ और हम के लिख सकते हैं। अच्छा, इसका नाम क्या होगा? जैसे इसका नाम पोटेशियम स्टीयरेट था, वैसे ही जो ये आपको इतना दिखाई दे रहा ना, ये वाला इतना पार्ट, इसका नाम होता है पॉमिटेट। तो इतने का नाम होगा पॉमिटेट। बेटा आपको ये कुछ नाम याद करने ही पड़ेंगे बेटा। इसका नाम क्या है? पॉमिटेट। तो ये क्या हो गया? सोडियम पॉमिटेट। डरिए नहीं, बहुत आसान है। मैं भी आपको जब मेरा पूरा क्लास देखोगे ना, आपको बहुत अच्छे तरीके से सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और ये हो गया पोटेशियम पॉमिटेट। आप लोगों को क्या ये बात समझ में आ गई? ये हो गया पोटेशियम पॉमिटेट और ये हो गया सोडियम पॉमिटेट। बहुत आसान है, है ना? आप लोगों को इतना समझ में आ गया कि नहीं? ठीक है, जल्दी से बताइए एक बार। ठीक है, गगन द्विवेदी जी, ना तो मैंने आपको ब्लॉक किया था, ना तो मैं आपको अनब्लॉक, ना तो मैंने आपको अनब्लॉक किया है। आप गलत फहमी में हैं, आप कल से कमेंट किए जा रहे हैं। बेटा बच्चे हैं, बच्चे बनकर रहिए, है ना, बड़े बनने की कोशिश ना कीजिए।
ओके, चलो, तो ये हमने क्या कर दिया, उच्च अणुभार, मतलब छोटे से हो और ऐसे हवा में उड़ते हो यार, बहुत अजीब लगता है बच्चों। तो उच्च अणुभार वाले मोनोकार्बोक्सिलिक, मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवण क्या कहलाते हैं, साबुन कहलाते हैं। सिंपल सी लाइन थी, आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई। उच्च अणुभार मतलब कार्बन के नंबर बहुत ज्यादा होंगे, ताकि उनका अणुभार भी बहुत ज्यादा होगा। अब उसके बाद इससे और कम हम कार्बन ले सकते हैं क्या? बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन अगर आपको बहुत ज्यादा कार्बन कम करोगे या और हम कम कर लेंगे, फिर 16 भी ले सकते हैं, तो इनके सबके नाम फिर कहां तक याद रखोगे? हो तो वो भी सकता है, उससे भी साबुन बन सकता है, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन एग्जाम के लिए हमारे क्या इंपॉर्टेंट है, ये चार नाम, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो उच्च अणुभार वाले मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम जो लवण होते हैं उनको हम साबुन कहते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे प्यारे बच्चों, आगे चलते हैं, ठीक है। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। हमने इस तरीके से आपको एक्सप्लेन कर दिया, बहुत प्यार के साथ किया है, जिसको लगता है कि फिर से समझना है वो रिपीट करके देख ले पीछे। अब इसके बाद है साबुन का निर्माण, कि आखिर ये साबुन किससे बनते हैं। तो एक बात गौर से सुनना, जो मैं लिखने जा रहा हूं वो इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस पे जरूर फोकस करना, बातें मत करना। वसा अम्लों के ग्लिसरॉल एस्टर, अब यहां पे हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट चीज लिखी है, वसा अम्लों के ग्लिसरॉल एस्टर। अब ये क्या होते हैं इनको समझिए, देखिए ध्यान से समझिए मेरी बात। सबसे पहले सी सत्रह एच पैंतीस, उसके बाद सी ओ ओ, अगर हम इसका नाम आपसे पूछें तो आप इसका नाम बताएंगे कि ये हमारा स्टीयरेट आयन है, ठीक। अब इसके ऊपर अगर हम चार्ज की बात करें तो माइनस होता है। अब मुझे इसको एस्टर बनाना है, मेरी बात फिर से सुनिए, मुझे इसको एस्टर बनाना है। तो हम एक काम करते हैं, हम इस, हमें इसको एस्टर बनाना है। अब यहां पे आया एस्टर, अब मैं आपको पहले एस्टर बता ही दूं कि होता क्या है। देखो सबसे पहले इसको समझ लीजिए, तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा, ठीक। देखो अगर मैं बोलूं कि ये क्या है, अगर मैं बोलूं कि ये क्या है, आप तुरंत बोल दोगे कि ये तो सर ने बताया था कि ये कार्बोक्सिलिक अम्ल का समूह है, ठीक। अब मैंने बोला नहीं, आप इस हाइड्रोजन को हटा दो और एक बंध और लगा दो। इस बंध में कोई कार्बन वाली श्रृंखला जुड़नी चाहिए और इसमें भी कोई कार्बन वाली श्रृंखला जुड़नी चाहिए। बेटा मैं नहीं चाहता कि आप किसी भी वर्ड से कंफ्यूज रहो, तो इसमें भी कार्बन वाली श्रृंखला, इसमें भी कार्बन वाली श्रृंखला जोड़ दो तो हम उसको एस्टर कहते हैं। बात समझ में आ गई? तो चलिए हम एक काम करते हैं, इसमें हम अगर सी एच थ्री जोड़ दें तो आप ध्यान से देखेंगे कि ये COO है जो कि हमारा ये वाला पार्ट है, और अगर हम इसमें इस तरीके से सी एच थ्री इधर भी जोड़ दें और ये भी कार्बन वाली श्रृंखला है, ये भी कार्बन वाली श्रृंखला है, तो इसको हम एस्टर कहते हैं। बात क्लियर समझ में आई कि नहीं? अब इसी को हम किसी दूसरे तरीके से लिखेंगे। मेरी बातें जो नहीं सुनेगा उसको समझ में नहीं आएगा, मैं पहले ही क्लियर कर देता हूं। अब मेरी बात सुनिए, इसको मैं सही से लिखता हूं। मैं लिख रहा हूं कि सी एच थ्री सी सत्रह एच पैंतीस और उसके बाद फिर से सुनिए C H three C H three C O O, उसके बाद सी सत्रह एच पैंतीस। बात समझ में आ गई क्या इतनी? इसी को हम तीन बार लिखते हैं, C H three C O O C सत्रह एच पैंतीस। ध्यान से सुनते जाना तभी आप लोगों को समझ में आएगा, नहीं तो समझ में बिल्कुल भी आएगा नहीं। आप अगर इसको ध्यान से नहीं सुनेंगे आपको प्रॉब्लम होगा। ओके मेरे प्यारे बच्चों, अब मुझे बताइए अगर ये इससे जुड़ना चाहता है तो कैसे जुड़ पाएगा? जब हम इसको तीन हटाएंगे, यहां पे दो करेंगे, तभी ये इससे जुड़ पाएगा, और इसके बाद यहां पर भी फिर मुझे दो करना पड़ेगा। अब मैं चाहता हूं ये इससे जुड़ जाए, तो यहां से तीन हटाएंगे, यहां पे दो करेंगे, तब ये इससे जुड़ पाएगा। लेकिन ये कार्बन जो है ना, यहां पर दो है ना, ये भी हटाना पड़ेगा। इसका मतलब इन तीनों को मैं इस तरीके से जोड़ सकता हूं, और ये जो बनकर तैयार हुआ है इसी को हम वसा कहते हैं। आपको कंफ्यूजन हो तो आप रट सकते हो, बात की आपकी मर्जी, लेकिन बहुत अच्छी तरीके से समझिए, इसी को हम वसा कहते हैं और ये एक प्रकार का एस्टर है। ओके मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों को यहां तक समझ में आया कि नहीं? ठीक है, अच्छे से क्लियर हुआ कि नहीं, एक बार मुझे बता दो। चलिए बहुत बढ़िया। वसा का मतलब नहीं जानते हो बेटा, फैट, फैट नहीं जानते हो क्या होता है? हाँ वसा, तो ये क्या हो गया, ये हो गई हमारी फैट। ठीक, इसको हम लोग क्या नाम देंगे, ये हमारा है वसा। ठीक, चलिए यहां तक तो मुझे नहीं लगता कि मेरे किसी भी प्यारे बच्चे को कोई समस्या होगी, यहां तक सभी को अच्छी तरीके से समझ में बहुत अच्छी तरीके से आया होगा कि इसको वसा यानी कि फैट कहते हैं। अब हम इसकी अभिक्रिया किसके साथ कराने वाले हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड। किसके साथ कराने वाले हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराने वाले हैं। चलिए सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला होता है N A O और H, ये होता है हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड। ठीक, तो इस तरीके से ये हमने लिख दिया मेरे प्यारे बच्चों। ठीक है, I think मेरी बात आपको समझ में आई होगी। अब देखो यहां बहुत तक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एक प्रकार का हमारा क्षार होता है। ठीक है, जब वसा की अभिक्रिया क्षार के साथ होती है तब जाके साबुन बनता है। अब मेरी बात फिर से गौर से आपको सुननी पड़ेगी और बहुत प्यार के साथ सुननी पड़ेगी, नहीं तो ऊपर से फिर जाएगा। सुनते जाओ। ये यहां से टूटेगा, ठीक, ये यहां से टूटेगा और उसके बाद ये जो आपको यहां पे दिखाई दे रहा है ये भी क्या करेगा, टूटेगा इस तरीके से, ये भी टूटेगा। अब जो ये वाला पार्ट आपको दिखाई दे रहा है इसको इधर लिखना शुरू करते हैं, C H two C H. मैं बहुत धीरे धीरे पढ़ा रहा हूं, इससे धीरे आप नहीं पढ़ सकते हो। और जो OH आपको दिखाई दे रहा है ये OH उधर जाके जुड़ेगा, एक बार जुड़ेगा इधर, एक बार जुड़ेगा इधर, एक बार जुड़ेगा इधर। इसका मतलब है मुझे OH को तीन बार लेना पड़ेगा। आ रही मेरी बात समझ? अब ये जो बचा हुआ पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये तीनों एक जैसे ही हैं, तो हम इनको एक बार यहां पर लिख लेते हैं। सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ और उसके बाद एन ए हमारे पास बचा हुआ है, ये हमने लिख दिया। अब मैं देख रहा हूं कि Na ना इधर तीन बार है और ये भी तीन बार है, इसका मतलब है अगर इस रिएक्शन को बैलेंस करना है तो यहां तीन लगाना पड़ेगा और जो बनकर तैयार हुआ है यही हमारा क्या है, साबुन है। अब मुझे बताइए क्या आप लोगों को कोई दिक्कत हुआ? ये क्या है, साबुन, और इसका नाम क्या है, सोडियम, सोडियम स्टीयरेट। बेटा आपको इसे पेपर के लिए तैयार करके जाना है, आपके पास ज्यादा दिमाग है, आप इसको किसी तरीके से याद कर सकते हो। मैं जिस तरीके से मैंने बताया है वो बेस्ट कॉन्सेप्ट है, इससे बेहतर और कोई तरीका नहीं होगा। ठीक है, यहां तक सारी को, आ, सारे बच्चों को समझ में आया कि नहीं? ठीक है, जल्दी जल्दी बता दो एक बार। अगर समझ में आ गया है तो जो बच्चे मेरे प्यारे हैं, जो चैट में ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, सिर्फ पढ़ाई करने आते हैं, वो सारे मेरी वजह से एक बार कमेंट लगा दो, जल्दी से एक बार कोई कमेंट कर दो, आग लगा दो एक साथ, अच्छी अच्छी आग वाली इमोजी भेज दीजिए सारे के सारे, या कोई भी इमोजी भेज दीजिए जल्दी से। ठीक है बच्चों, किसी को कोई दिक्कत नहीं?
पूरी रिएक्शन बैलेंस है, इसमें कहीं पर कुछ भी गलत नहीं है, बस सी सत्रह एच पैंतीस को उल्टा करके उधर लिखा गया है। ठीक है, चलिए बहुत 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 बढ़िया। I think आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रही होगी। ठीक है, सब कुछ बैलेंस है, कुछ भी गलत नहीं है। सोडियम भी तीन है, इधर सोडियम भी तीन है, पूरी रिएक्शन बैलेंस है, कहीं कुछ गलत नहीं है। बच्चों समझ में आ गया सारे के सारे बच्चों? अब पेपर में ये मत करना कि यहां पर ये लाइन, यहां पर ये लाइन, ऐसे करना, पेपर में नहीं करना है। तो इसे, इस पूरी अभिक्रिया को हम साबुनीकरण कहते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि ग्लिसरॉल क्या होता है। आजकल ठंड चल रही है और ठंड के मौसम में ही ये टॉपिक पढ़ाया भी जाता है। तो जो आप ग्लिसरीन लगाते हो ना अपने चेहरे पे, है ना, गुलाब जाम, गुलाब जल डाल के, गुलाब जामुन नहीं, गुलाब जल डाल के, गुलाब जामुन डाल लिया तो चींटियां उठा ले जाएंगी रात में। तो ये गुलाब जल डालने के बाद जो चेहरे पर लगा रहे हैं वही है, समझ गए? चलिए वेरी गुड बच्चों, बहुत बढ़िया, अच्छा लगा मुझे। स्क्रीनशॉट ले लो सारे के सारे, फिर मैं आगे बढ़ जाऊंगा। ठीक है, चलिए अगर हम चाहें तो इसकी जगह पे हम पोटेशियम भी ले सकते हैं, और अगर हम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड लेंगे तो फिर यहां पर Na की जगह पे K हो जाएगा, बाकी कोई परिवर्तन नहीं होगा। अगर हम इस वसा जो कि हमारी यहां पे आपको दिखाई दे रही है, अगर ये हम लोग यहां पे सी पंद्रह एच इकतीस ले लेंगे तो यहां पर सी पंद्रह एच इकतीस हो जाएगा, फिर ये सोडियम पॉमिटेट बन जाएगा। लेकिन सबसे बेस्ट एग्जांपल बताया है मैंने, इसके सिवा कुछ मत करो। चलो अब एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, ये एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा, सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा। सबसे बड़ा सवाल यही है कि एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा साबुन किसे कहते हैं और इसके निर्माण की विधि को रासायनिक समीकरण द्वारा बताइए, चार नंबर। तो साबुन किसे कहते हैं आपको यह बता देना है, जो अभी आपने देखा, उच्च अणुभार वाले मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम और पोटेशियम लवण साबुन कहलाते हैं। चलो मेरे साथ जल्दी जल्दी मन में बोलो, उच्च अणुभार वाले मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवण साबुन कहलाते हैं, जैसे सोडियम स्टीरेट और सोडियम पॉमिटेट। बता दिया आपने, इनके सूत्र आपने याद कर लिया, सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ के, सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ एन ए, याद हो गए ये दोनों, ये भी याद कर सकते हो। फिर आपने बताया कि क्या होती है साबुनीकरण। चुपचाप एक चीज बताई कि जब, जब हमारे वसा अम्लों के ग्लिसरॉल एस्टरों को किसी क्षार से अभिक्रिया कराई जाती है तो साबुन का निर्माण होता है, इसमें ग्लिसरॉल भी बनता है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि साबुनीकरण किसे कहते हैं, आपको तुरंत बताना है कि साबुन बनाने की प्रक्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन किसी भी तरीके से आ सकता है। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं कि साबुन के अणु की संरचना कैसी होती है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं कि साबुन के अणु की संरचना कैसी होती है। अच्छा, मैं आपसे पूछूं कि साबुन में कितने कार्बन होते हैं। अभी आपने जैसे एक एग्जांपल लिया था सी सत्रह वाला, वही एग्जांपल लेंगे हम लोग। तो जैसे हमने लिखा कि सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ और बाद में हमने लिखा एन ए। एक बार ये सोच कर देखिए कि इसकी स्ट्रक्चर अगर हम बनाना चाहें तो कैसे बनेगी। सोच कर देखिए, मेरे साथ साथ सोच कर देखिए, ऐसे बनेगी ना, C H three C H two C H two C H two C H two C H two. सोच कर देखिए बेटा, हम ना थोड़ा क्रेजी टाइप वाले टीचर हैं, ध्यान से सुनिए। एक दो तीन चार पाँच छः, कितना हुआ? तीन तीन छः हुआ ना, तीन तीन छः हुआ ना। मुझे कितनी बार लिखना है? सत्रह बार। क्या करेंगे? सी एच टू, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, कोई नहीं बताएगा ऐसे आपको, पंद्रह सोलह सत्रह। भाई अभी खत्म नहीं हुई है। इसके बाद carbon double bond O single bond O और उसके बाद फिर से क्या, एन ए। बन गई साबुन की संरचना। थक गए? इतनी बड़ी साबुन की संरचना है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह और ये अठारहवां कार्बन। ये बन गई साबुन की। आ रही है इतनी बात क्लियर समझ में? आगे चले। अब उसके बाद यहां से अब हम इसको हटाते हैं क्योंकि ये हमारे काम की अभी कुछ है नहीं, हटा देते हैं, लेकिन हमने आपको सिर्फ समझाने के लिए बता दिया। अब इसको हम दूसरी तरीके से कैसे बना सकते हैं, देखो हमने लिखा ये हमारा एक कार्बन, ये मेरा दूसरा कार्बन, ये मेरा तीसरा कार्बन, ये मेरा चौथा कार्बन, ये मेरा पांच नंबर कार्बन, ये छह नंबर कार्बन, ये सात नंबर कार्बन, ये आठ नंबर, ये नौ नंबर, दस नंबर, ग्यारह नंबर, बारह नंबर, तेरह नंबर, चौदह नंबर, ये पंद्रह नंबर, फिर उसके बाद सोलह नंबर और ये सत्रह नंबर कार्बन, सत्रह कार्बन हो गए। इसके बाद ये एक कार्बन, इसके साथ डबल बॉन्ड और इसके बाद फिर ये हमारे पास ओ और इसके बाद फिर Na। क्या आपको ये बात समझ में आ गई? ये बन गया, देखो गिन लो, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह और ये ये वाला कार्बन है। समझ गए? ये बन गई हमारी इस तरीके से, ठीक। अब इसका अगर मुझे नाम लिखना पड़े तो मैं क्या लिखूंगा? इसका नाम क्या होगा? सोडियम, सोडियम स्टीयरेट, ठीक है, सोडियम स्टीयरेट।
आ गई मेरी बात समझ में? इतना क्लियर हुआ कि नहीं आप लोगों को? ठीक, ये हमने बना दी सोडियम स्टीरेट की स्ट्रक्चर। ये क्या है? ये है हमारे एक अणु की संरचना। ये एक अणु की संरचना है जिसमें से ये वाला जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला यहां से लेकर यहां तक, ये पार्ट आपका कहलाता है हाइड्रोकार्बन। इसको कहते हैं हम लोग हाइड्रोकार्बन भाग। ध्यान से मेरी बात को सुनते जाना तभी आपको क्लियर होगा। और ये वाला जो आपको ये वाला जो भाग दिखाई दे रहा है, ये वाला भाग हमारा कहलाता है हाइड्रोकार्बन भाग। और ये वाला जो भाग दिखाई दे रहा है इसको हम बोल सकते हैं कि हाँ ये हमारा जो है ये कार्बोक्सिलिक समूह वाला भाग है। बाकी ना भी लिखो तो कोई दिक्कत नहीं, यहां तक समझ में आ गया कि नहीं इतना बता दो, ठीक, सभी को इतना क्लियर। अच्छा, अब जो ये हाइड्रोकार्बन वाला भाग होता है, जैसे मान लीजिए कि एक कपड़ा है हमारे पास, कैसा कपड़ा, ध्यान से सुनिएगा, एक मिनट रुकिएगा जरा, अभी हम आपको, आपको बताते हैं। जैसे मान लीजिए मैल है, मैल, ये है मैल, मैल मतलब कपड़े की गंदगी। तो ये जो हमारा हाइड्रोकार्बन भाग होता है ना, ये क्या करता रहता है, ये जो हाइड्रोकार्बन वाला भाग है ये मैल से दूर भागता रहता है, इसीलिए हम इसका नाम अलग से दे देते हैं। हमें आगे बताते हैं। रासायनिक रूप से सा-, साबुन के निम्न दो भाग होते हैं। पहला भाग होता है अध्रुवी हाइड्रोकार्बन भाग, दूसरा होता है ध्रुवीय हाइड्रोकार्बन भाग। ये भाग वसा में विलय होता है, इसीलिए हम इसको जल विरोधी कहते हैं। जल वसा में तो घुल जाता है लेकिन जल में क्या होता है, नहीं घुलता है, इसको हम जल विरोधी कहते हैं। और उसके बाद जल स्नेही, मतलब जो जल में घुल जाता है उसको जल स्नेही कहते हैं, और जो जल में नहीं घुलता है उसको हम लोग जल विरोधी कहते हैं। लेकिन जो भाग जल में घुल जाता है वो वसा में नहीं घुलता, और जो भाग जल में घुल जाता है वो वसा में नहीं घुलता, और जो जल में नहीं घुलता है वो वसा में घुल जाता है। यहां तक मेरे प्यारे बच्चों क्लियर हुई इतनी बात? बेटा पहले साबुन तो पढ़ाने ले दो मेरे लाल, तभी तो अपमार्जक पढ़ा पाएंगे। यहां तक जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो सारे के सारे बच्चे, जल्दी से जल्दी से ले लीजिए आप लोग स्क्रीनशॉट, ताकि मैं आगे कंटिन्यू कर सकूं। ठीक है, चलो इसके बाद ये भाग, ये मैल वाले कॉन्सेप्ट आगे बताऊंगा अभी, बिल्कुल परेशान ना हो। ये वाला जो भाग आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला भाग, इसको हम बोलते हैं जल स्नेही भाग। अंग्रेजी में ऊपर सब लिखा है, आप देख सकते हो, जल स्नेही का मतलब हाइड्रोफिलिक। और ये वाला जो भाग आपको दिखाई दे रहा है इसको हम जल विरोधी कहते हैं। जल विरोधी, ये जल से दूर जाएगा, और वो जल की, जल स्नेही भाग होगा और ये जल विरोधी भाग होगा, ये जल से दूर निकलेगा, ठीक। ये मैल के साथ बाहर जाएगा पानी के साथ, और ये मैल की तरफ पानी की तरफ रहेगा। बोलो यहां तक समझ में आ गई इतनी बात? चलिए अब इतना आपको क्लियर हुआ तो ये हो गया हमारा क्या, आध्रुवी हाइड्रोकार्बन, और ये हो गया हमारा ध्रुवीय हाइड्रोकार्बन, दो प्रकार का हो गया। अब हम बात करते हैं कि किस तरीके से साबुन जो होता है वो कपड़े की सफाई करता है। आपको समझ में आ गया, इसकी स्ट्रक्चर क्लियर है आपको? इस तरीके से पेपर में बनाने को आएगी और आपको बना के इस तरीके से बताना पड़ेगा कि जो भाग जल में विलय होता है, जिसको हम जल स्नेही कहते हैं, ये वाला होता है, और जो जल विरोधी होता है उसको हम अध्रुवीय हाइड्रोकार्बन भाग कहते हैं, वो ये वाला होता है जल विरोधी। ठीक है, चले अब उसके बाद आगे करते हैं हम लोग डिस्कस साबुन की स्वच्छीकारक क्रिया, यानी क्लीनिंग एक्शन ऑफ सोप, जो कि अक्सर आपसे पेपर में पूछ ली जाती है चार नंबर की। ठीक, ध्यान से देखो, साबुन के जो अणु होते हैं वो लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम और पोटेशियम लवण होते हैं। ये तो साबुन के बारे में बता दिया। जब ये जल में घोले जाते हैं ना तो कार्बोक्सिलेट आयन के रूप में आयनित हो जाते हैं। कौन से आयन के रूप में? कार्बोक्सिलेट आयन के रूप में आयनित हो जाते हैं। इस आयन के दो भाग होते हैं, एक होता है जलरागी और दूसरा होता है जल विरागी। अच्छे से, बहुत अच्छे से मेरी बात को सुन लीजिए पहले, ठीक। इन्होंने कहा कि साबुन जो होते हैं वो लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम और पोटेशियम लवण होते हैं। अब मान लीजिए कि जब इनको जल में घोला तो क्या होगा, ये कपड़ा है पूरा का पूरा, और यहां पे हमारे पास ये क्या है, मैल, यानी कि ये है गंदगी, ठीक। ये है हमारे पास क्या, मैल, जिसको हमने हमने बोल दिया कि हाँ ये हमारा क्या है, मैल। यहां तक क्लियर हुआ कि नहीं? एक बार मैं इसका डायग्राम आपको बना के दिखा देता हूं, क्योंकि ये आपको एग्जाम में बनाना पड़ेगा, इसके बिना आपको काम, इसके बिना कोई काम होगा नहीं, ठीक है। ध्यान से देखो, मैल या तेल की बूंद, ठीक। अब उसके बाद जो भाग मेरा कौन सा था, जल विरोधी, और ये क्या है, जल स्नेही। जो जल स्नेही है वो क्या है, वसा विरोधी है, ये दूर हटेगा वसा से, और ये वसा स्नेही है, ये भाग किधर रहेगा, वसा की तरफ रहेगा, ठीक, जिधर गंदगी यानी कि वसा है, ठीक। अब देखो क्या होगा, अब आप इनको गिनकर नहीं बनाओगे, गिनकर बना भी नहीं पाओगे, क्योंकि ये है क्या, वही वाली जो चेन हमने अभी बनाकर दिखाई ना, ये वही है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। ये जो हमने अभी आपको चेन बनाकर दिखाई थी ना, ये एग्जैक्टली वही है।
तेल की बूंद मतलब वसा, है ना, वसा की बात हो रही है। एक काम करते हैं, इनको उठा के थोड़ा इधर लेके आते हैं, ठीक। ये जो आपको बीच में दिखाई दे रहा है ये क्या है? ये तेल की बूंद है। इसको हमने क्या लिखा? ये है हमारी तेल की बूंद, ठीक। और जो ये किनारे वाला, जो ये वाला हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है वो है हमारा, मैं भी आपको पूरा पढ़ के दिखाऊंगा, हर एक पॉइंट बताऊंगा, आप टेंशन बिल्कुल भी ना लें, इंतजार करें जब तक ये चित्र नहीं बन जाता, ठीक। मैं बोल नहीं रहा हूं, ऐसा मत सोचना कि आवाज़ नहीं आ रही है, मैं बोल ही नहीं रहा हूं तो आवाज़ कहां से आएगी, ठीक। ये जो हमने बनाया है यह है एक तेल की बूंद, और जो ये आपको स्ट्रक्चर भी बना के दिखाई थी, जैसे ही मान लीजिए ये, ये पूरा का पूरा एक साबुन का अणु है, यहां पे एक ये तेल की बूंद है, होता क्या है, ये आके इसकी तरफ क्या करती है, अट्रैक्ट करती है। ये जल विरोधी है लेकिन ये वसा स्नेही है, ये फैट की तरफ आती है और आने के बाद इस तरीके से क्या बना लेती है, एक स्ट्रक्चर बना लेती है। मतलब समझ लीजिए कि जैसे हम पार्टी में गए, है ना, जैसे हम पार्टी में गए, ऐसे मान लो ये तेल की बूंद है और ये तेल की बूंद है, है ना, और हम पार्टी में गए। आजकल पार्टी में क्या हो रहा है, जैसे पार्टी में एंट्री किया फूल फेंकने लगते ना, वैसे बस वही चल रहा है सीन कि भाई ये तेल की बूंद जैसे ही कपड़े में आई तुरंत साबुन रगड़ा और साबुन के अणु जो है इस तरीके से इसको अट्रैक्ट करने लगेंगे। ये वाला जो हिस्सा जो इस तरफ गया है वो क्या है, वसा स्नेही है लेकिन जल विरोधी है, जल से दूर हटेगा ये, लेकिन पहले इसको बनाएगा और बनाने इस तरीके से स्ट्रक्चर होगी और झाग बनाएगा। उस झाग को हम क्या बोलेंगे, हम उस झाग को क्या बोलेंगे, उस झाग को हम क्या बोलेंगे मेरे प्यारे बच्चों, उसको मिसेल बोलते हैं। ये जो पूरी बनकर आती है इसको हम मिसेल बोलते हैं, ठीक है। ये क्या कहलाता है, मिसेल कहलाता है।
इसको हम मिसेल कहते हैं। ठीक, आ रही मेरी बात समझ में? इसके बारे में सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल भी टेंशन मत लो। सारी की सारी चीजें देखो यहां पर लिखी भी हैं, मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में भी बताया था। यहां पे आ जाइए, ये देखो यहां पे मैंने बताया भी था आप लोगों को, ठीक है, कि मिसेल अवधारणा के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो यहां तक सभी को अच्छे से क्लियर, अच्छे से क्लियर हो गया मुझे लगता है सारी की सारी चीजें। चलिए, हाँ, साबुन का कलर बेटा, साबुन का कलर क्या होता है, उसमें बहुत सारी चीजें जब अलग से मिला देते हैं ना तो उसका कलर जो है बदल जाता है। समझ गए, यहां तक कोई दिक्कत नहीं, ठीक। अच्छा, इसके बगल में एक चीज और बना सकते हो अपनी जानकारी के लिए, इस तरीके से बना लोगे तो बेहतर रहेगा। ये भाग जो हमारा कहलाता है ना, ये वाला भाग, इसको हम कहते हैं जल विरोधी, जल विरोधी, और या फिर हम इसको वसा स्नेही कहते हैं, या फिर हम इसको वसा स्नेही कहते हैं मेरे प्यारे बच्चों। और जो ये वाला भाग आपको दिखाई दे रहा है, ये जो आपको जिस तरफ सोडियम रहेगा, ये सोडियम बनाना इसके साथ साथ ऐसे ही, ठीक, ये वाला जो भाग हमारा होता है, ये वाला भाग इस तरफ जो रहता है, इस भाग को हम कहते हैं जल, जल स्नेही, जल स्नेही, या फिर हम इसको बोल देते हैं वसा विरोधी। ये वसा की तरफ नहीं रहेगा, है ना। आगे मेरी बात समझ में? तो आप, I think आप लोगों को कोई भी दिक्कत नहीं होगी। दो भाग हमने बता दिए हैं, एक तरफ हमारा जलरागी COO समूह, ये हमारा जो इधर COO समूह यहाँ पर बना है, ये जलरागी है जिसे हम जल स्नेही कहते हैं, ये जल विरोधी है जिसे हम जल विरागी कहते हैं। अगर आप लोगों को टेंशन हो तो रागी और विरागी हटा देना और जल विरोधी इसकी जगह पे और जल स्नेही इसकी जगह पे लिख लेना, ठीक है। चलो चले बेटा, आ गया सभी को इतना समझ में। चलिए आगे चलते हैं मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान से मेरी बात को सुनिए। और यार हम आज आप लोगों से आखिरी बार एक हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि पढ़ाई करना है तभी चैनल पे आइए, नहीं हम एक एक को ढूंढ ढूंढ के हम ब्लॉक करेंगे, फिर मत कहना। ये बहुत गलत बात है। मैं इतनी देर से देख रहा हूँ क्या चल रहा है चैट में, मैं इग्नोर कर रहा हूँ, इग्नोर कर रहा हूँ, इग्नोर कर रहा हूँ। और महेंद्र, ये गलत बात है बेटा, और मैं इग्नोर कि कब तक करूंगा, सोचो एक टीचर कब तक करेगा। इससे उन बच्चों को नुकसान होता है जो 225-30 बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं, और जिसमें से नुकसान होता है बहुत सारे बच्चों का जो पढ़ाई वाले होते हैं। इसलिए मैं इग्नोर करना शुरू किया मैंने कि नहीं देखूंगा।
ठीक, सुन लीजिए, फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं कि होता क्या है। अभी फिर से रिपीट अपने आप हो जाएगा, पहले इसको बताने दो। साबुन जैसे ही जल में घुलता है, ये आर सी ओ ओ जो भाग है, आर सी ओ ओ का मतलब समझ लो, आर सी ओ ओ का मतलब सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ, आर का मतलब ये होता है इतना, इसको हम आर बोलते हैं, ठीक, ये आर बोला जाता है। ऋणायन कोलाइडी कणों के रूप में एकत्रित हो जाते हैं। ये कोलाइडी कणों के रूप में क्या होंगे, एकत्रित हो जाएंगे। कोलाइडी कण का मतलब ये ऐसे कण हैं जो क्या करेंगे, घुलना चाहेंगे किसी में, ठीक, बस इतना ही समझो। कोलाइडी चैप्टर इलेवेंथ में पढ़ने को मिलेगा। इन कणों में कार्बोक्सिलेट आयन, कार्बोक्सिलेट आयन का मतलब ये वाला जो आपको कार्बोक्सिलेट आयन दिख रहा है, का ध्रुवीय ऋणावेशित सिरा जल की ओर आकर्षित होता है। अब ध्रुवीय ऋणावेशित सिरा जो है ना, वो जल की तरफ आकर्षित होता है। आप देखो, आपको पता है ये बूंद है और ये इधर जल है, इस तरफ क्या है, जल है, और इस तरफ वसा है। ध्यान से समझिए, इस तरफ जल है, इस तरफ वसा है। ये वाला सिरा माइनस है, ये वाला सिरा माइनस है। अगर सोडियम नहीं लगाना चाहते आप माइनस लगा सकते हो। ये जल की तरफ जाएगा। क्यों जल की तरफ जाएगा? क्योंकि ये जल स्नेही है, और वो वाला सिरा जो उस तरफ है वो जल विरोधी है और वो वसा की तरफ जाएगा। जबकि अध्रुवी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला केंद्र की ओर एकत्रित होकर संरचना का निर्माण करती है, जिसे मिशेल कहा जाता है। ठीक, इस कारण पानी में इमल्सन का निर्माण होता है। इमल्सन का मतलब है झाग, पानी में झाग का निर्माण होता है। समझ में आ रही बात? फिर से एक बार मैं बता रहा हूं, मेरी बात फिर से सुनिए। कार्बन, ये हमारा, हमारे पास साबुन का एक अणु है, जिसका ये वाला हिस्सा जिस तरफ सी सत्रह एच पैंतीस होता है वो जल से दूर हटेगा, लेकिन ये वसा की तरफ जाएगा, और ये वाला हिस्सा जल स्नेही है और ये वसा से दूर हटेगा। वसा से दूर हटने का मतलब है कि ये देखो वसा है ना, इससे दूर हट रहा है। देखो ये वाला हिस्सा इधर है और ये वाला हिस्सा इधर है। समझ गए मेरे प्यारे बच्चों? अब उसके बाद फिर क्या होगा, ये बस यही बताया गया है। इतनी बात लिख दोगे कि साबुन का अणु का जो जल विरोधी सिरा है वो वसा की तरफ होगा और जो जल स्नेही सिरा है वो वसा से दूर अर्थात जल की तरफ होगा। और इस तरीके से पानी में एक संरचना का निर्माण होगा जिसे हम मिशेल कहते हैं। यह मिशेल ओबामा नहीं है मेरे लाल, यह मिशेल है झाग। समझ गए? ओके, इतना आई मेरी बात समझ में?
इतनी बात क्लियर हुई बेटा? महेंद्र नाम के बहुत सारे बच्चे हैं, तो जिसने गलती नहीं की है वो लोग बुरा मत माने, ठीक है। इसलिए मैंने आज ही रात में सोचा कि अब मैं किसी को कुछ कहूंगा ही नहीं, क्योंकि एक नाम के बहुत सारे बच्चे होते हैं, फिर वो एक को कहो दूसरा बुरा मान जाता है। इसलिए शिवम सर आप, आप आज के बाद आपको कुछ नहीं कहेंगे। जिसका मन है पढ़ाई कीजिए, अपना भविष्य अपने आप आप लोग जानते हो। हम फ्री में ज़रूर पढ़ाते हैं, लेकिन हम हमेशा इज्जत और सम्मान के साथ आप लोगों को पढ़ाने की कोशिश करते हैं। और इस तरीके से जो गलत बच्चे यहाँ पे आके बिहेव करते हो उनसे अच्छे बच्चों को नुकसान होता है। तो मेरा फोकस अच्छे बच्चों पे है, गलत बच्चों पे बिल्कुल भी नहीं। अब आगे सुनिएगा मेरे प्यारे बच्चों, और जिस बच्चे को प्रॉब्लम है वो तुरंत बोल देगा कि सर रिपीट कर दीजिए, मुझे पता है, मैं रिपीट कर दूंगा, ठीक। जब साबुन का इमल्सन, जो मिसल बनी है साबुन की, ये वाली, ये इमल्सन बन गया। अब इस क्या होगा, धूल आएगी, मिट्टी आएगा, जो भी है धूल मिट्टी के कण क्या करेंगे, जब साबुन का इमल्सन धूल मैल आदि के संपर्क में आता है तो इसके कण जो है ना मिसल के केंद्र में समा जाते हैं। मतलब जो झाग बना है ना फेना, उसी में समा जाएंगे। इस प्रकार साबुन का मिसेल मैल के पानी में घुलने में क्या करता है, सहायता कर देता है। और जो ये हमारे पास तेल की बूंद थी, जो गंदगी थी, वो क्या करेगी, सब कुछ इसको घोल देगा, पानी में घोल देगा। और जब हम दूसरा पानी डालेंगे या हम उसको ऐसे झिटक देंगे, ऐसे समझ लो ना देसी भाषा में कि ऐसा झिटक देंगे तो क्या होगा, साफ हो जाएगा। देखा होगा आप लोगों ने, जैसे कोई भी कपड़ा है मान लीजिए, उस कपड़े को हम ऐसे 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 पटकते हैं ना, तो उससे क्या होता है कि धूल मिट्टी के कण दूर जाते हैं। क्यों? क्योंकि इस तरीके से झाग बनता है तब। ओके मेरी बच्चों, बात समझ में आ गई है इतनी। अब उसके बाद क्या होता है, मैल के पानी में घुलने में सहायता करता है, जिससे इनके कपड़ों की पकड़ कमजोर हो जाती है, है ना। क्योंकि जब झाग बनता है तो ये जो हमारा धूल मिट्टी के कण हैं, इनकी पकड़ कमजोर हो जाती है, ये बहुत कमजोर हो जाते हैं। और जिसकी वजह से क्या होता है, पानी से धोने पर मिसेल यानी मिसेल यानी गंदगी, तेल, मैल और को साथ लेकर पानी के साथ बाहर निकल जाती है और हमारे कपड़े साफ हो जाते हैं। कुछ इतनी बात समझ में आई आप लोगों को? फिर से मैं आपको बता रहा हूं, साबुन का ये वाला अणु, ये वाला अणु जाता है तेल की बूंद की तरफ, ये पानी से दूर, ये पानी की मत-, अ, तेल की बूंद की तरफ, और ये इस तरफ रहता है, मतलब पानी की तरफ, पानी से दूर नहीं। जब ये इस तरीके से मिशल का, अ, निर्माण करता है तो तेल यानी तेल की बूंद की पकड़ कपड़े पे कमजोर हो जाती है। जब हम पानी से धुलते हैं तो ये तेल की बूंद पानी के साथ बहकर निकल जाती है। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, इतनी बात समझ में आ गई है, कुछ इसके अलावा हमने नहीं बताया है। ठीक है, चलो यहां तक I think आप लोगों को समझ में आया होगा। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, इसके बाद हम कुछ और पॉइंट की बात करेंगे।
गगन द्विवेदी जी कह रहे हैं सर सेकंड वाला पॉइंट फिर से एक्सप्लेन कर दीजिए। कोई बात नहीं बेटा, बताते हैं। जब साबुन में इमल्सन का निर्माण होता है यानी मिशल का निर्माण होता है, झाग का निर्माण होता है, तो धूल मिट्टी आदि के संपर्क में जब वो मिसल आता है या तेल की बूंद के संपर्क में आया तो जितने भी गंदगी होगी ना मिसल के केंद्र में समा जाएगी, यानी उस झाग में आ जाएगी। और जब हम पानी डालते हैं ना तो वो पूरा का पूरा झाग गंदगी को लेकर निकल जाता है। ठीक, चलो अब हम लोग बात करते हैं कि साबुन की लिमिटेशन क्या है, यानी साबुन कहां कहां पे काम नहीं कर सकता। समझिए मेरी बात। अब आप कुछ भी पढ़ें या ना पढ़ें, ये पॉइंट जरूर पढ़ लेना। अच्छाइयां सबकी होती हैं तो कमियां भी सबकी होती हैं, चाहे वो मेरी हो चाहे आपकी हो। ठीक है, तो इसलिए हम लोगों को क्या करना है, देखो ध्यान से, इनकी कमियां पढ़नी है। साबुन को कठोर जल में प्रयोग नहीं किया जाता। अब यहां पर जल भी क्या होता है, दो प्रकार का, एक है मृदु जल और एक है कठोर जल। कठोर जल यानी हम कह सकते हैं समुद्री वाला पानी, है ना, कठोर जल समुद्र वाला। कठोर जल जो होता है, जैसे आपको पता है कि जल में जो होता है वो क्या क्या पाया जाता है। देखो आ, कैल्शियम, मैग्नीशियम, जो कठोर जल होता है उसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम बहुत ज्यादा पाया जाता है, उसकी मात्रा ज्यादा होती है, यानी कठोर जल में कैल्शियम पाया जाएगा और मैग्नीशियम। अब आप लोग क्या करते हैं, इसको इग्नोर कर लेते हैं। सर ने ये बात बताई है तो इसको लाल लाइन के ऊपर लाल कलर पेन से या कोई भी कलर के पेन से लिख लेना चाहिए कि कठोर जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम पाए जाते हैं। समझिए मेरी बात को, ठीक। इसीलिए आपने देखा होगा जो समुद्री पानी होता है उससे कपड़े जल्दी साफ नहीं होते। क्यों साफ नहीं होते बताऊंगा मैं आप लोग को। अब जब हमको पता है कि कठोर जल में उपस्थित जो कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन होते हैं साबुन के साथ धुंधला सफेद अवक्षेप बना लेते हैं। क्या करते हैं, धुंधला और सफेद अवक्षेप बना लेते हैं, और जिसकी वजह से कपड़े जो है वो साफ नहीं किए जाते। साबुन जलीय विलयन में प्रयुक्त नहीं कर पाता वो, मतलब साबुन जो होता है जलीय विलयन में सही से, कठोर जलीय विलयन में, यहां कठोर ऐड कर लो, कठोर जलीय विलयन में सही से काम नहीं कर पाता। ठीक है, अब उसके बाद क्योंकि अम्लों के साथ अविलेय वशी अम्ल अवक्षेपित हो जाते हैं जो कपड़ों को क्षति पहुंचाते हैं और शोधन प्रक्रिया में को बाधित करते हैं। इसको हम एक अभिक्रिया के तौर पर पढ़ते हैं। अगर आपको समझ में ना आए तो आप सिर्फ इतनी बात लिखकर चले आओगे एग्जाम में, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, चलो जल्दी से अभी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे बात करूंगा जल्दी से। चलो देखो, मैं आपको बताता हूं। आपको पता है कि साबुन क्या होता है। साबुन सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ ये होता है, ठीक, सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ है ना, और एन ए।
ये होता है हमारा साबुन। अब मान लीजिए कि कैल्शियम या मैग्नीशियम कोई आ जाए, कैल्शियम या मैग्नीशियम, कैल्शियम के ऊपर प्लस दो का आयन होता है। ये दोनों जब ये साबुन इस कैल्शियम के संपर्क में आता है तो वास्तव में क्या होता है, ध्यान से मेरी बात को फिर से सुनिएगा, सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ और उसके बाद यहां पर दो और यहां पर सी ए। आपकी बुक पर, बुक में इसकी जगह पे आर लिखा हो सकता है, आर सी ओ ओ लिखा हो सकता है। आर का मतलब होता है सी सत्रह एच पैंतीस एल्किल ग्रुप, ठीक है। आ रही मेरी बात समझ में? क्लियर हुआ? इतना इतना जल्दी से मुझे बता दो। ये क्या होता है, सफेद और धुंधला पदार्थ होता है। एक दिन में कुछ समझ में नहीं आएगा, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। इसे हम सफेद और धुंधला पदार्थ बना देते हैं ये, क्योंकि कैल्शियम जो होता है ना वो सफेद, अगर पानी को भी कैल्शियम में डाल दोगे ना, आ, कैल्शियम को पानी में डाल दोगे ना तो सफेद धुंधला पदार्थ बन जाएगा। ये कठोर जल में पाया जाता है। तो सबसे बड़ी कमी यही है, क्योंकि अब मान लो एग्जाम में क्वेश्चन आया, ठीक, देखो जैसा एग्जाम में क्वेश्चन आया कि साबुन की क्या कमियां हैं, तो आप एक लाइन लिखोगे कि साबुन को कठोर जल में इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि कठोर जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन पाए जाते हैं। कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन साबुन से अभिक्रिया करके सफेद धुंधला पदार्थ बनाते हैं। देखो कितने आसान शब्दों में बता दिया सर ने कि साबुन जो है कैल्शियम आयन से मिलकर सफेद और धुंधला पदार्थ बना देता है। अब आप ये मत सोचना कि सर सोडियम कहाँ चला गया, बैलेंस करके दिखाओ, ये मत सोचो। मैंने जो बताया पहले उस इतना ध्यान से सुनिएगा, और एग्जाम में सिर्फ इतना भी लिखकर आओगे तो एग्जामिनर पूरे नंबर देगा, ठीक। तो ये सफेद और धुंधला पदार्थ बनाते हैं, जिसकी वजह से साबुन कठोर जल में लाभकारी नहीं होते। खत्म हो गया। बोलो समझ में आएगी इतनी बात? ठीक है, चलो समझ गए। हाँ, अगर हम इसका नाम लिखना चाहें ना तो लिख सकते हैं कैल्शियम स्टीयरेट। भाई इसका नाम स्टीयरेट होता है, इसका कैल्शियम, कैल्शियम स्टीयरेट। मैग्नीशियम कर देंगे मैग्नीशियम स्टीयरेट, समझ गया ना। इसकी जगह पे हम मैग्नीशियम भी कर सकते हैं, मैग्नीशियम स्टीयरेट बन जाएगा। तो ये आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया, ठीक है। क्या ये पूरा लिखना पड़ेगा? मैंने जो शब्दों में बोला वो भी लिखकर आ सकते हो महेंद्र। चलें आगे। अब हमारे एग्जाम में एक क्वेश्चन आएगा कि हम साबुन की जगह पे अपमार्जक को क्यों ज्यादा महत्व देते हैं, ठीक, ये आएगा। लेकिन अभी हमने देखा साबुन हमारे काम के नहीं है, तो अब हम एक काम करते हैं, अब हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे कि अपमार्जक क्या होते हैं और उसके बाद आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं अच्छे साबुन के क्या-क्या गुण हैं। क्वेश्चन पूछे गए हैं इसीलिए सर करा रहे हैं, बाकी आपकी मर्जी, ठीक है, आप पढ़ो या ना पढ़ो आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो पढ़ना पड़ेगा। अच्छे साबुन के क्या गुण होते हैं, अच्छे अच्छे जो साबुन होते हैं उनकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं, क्या-क्या उनके अच्छे वाले गुण हैं। देखो अब मान लो जैसे मार्केट में आप साबुन खरीदने गए, आपने देखा क्या ये साबुन अच्छा है, तो पहले क्या चेक करते हो? जैसे आपको बोला गया कि आप लाइफ बॉय खरीद के लाइए, है ना, लाइफ बॉय प्रचार करेगा तो क्या बोलेगा, 99.9% कीटाणुओं को मारेगा, जैसे लाइफ बॉय, है ना। अब आप इसको हम जब पढ़ेंगे ध्यान से देखो, इसमें लिखा है 100% स्ट्रॉन्गर जर्म प्रोटेक्शन, ऐसा लिखा हुआ है, है ना। फिर अगर हम इसके पीछे देखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें इसके बारे में लिखी होंगी, हर एक पॉइंट लिखा होगा, बताया जाएगा कि भाई ये रिकमेंडेड बाय डॉक्टर है, या मैं ऐसा कुछ प्रचार नहीं कर रहा हूँ, बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है, ऐसा मत सोच लेना, हाँ ना, बाद में यही भी होता है। तो ये 100% स्ट्रॉन्गर जर्म प्रोटेक्टर ऐसा लिख के आ गया, वर्ल्ड नंबर 1, है ना, सीलिंग जर्म प्रोटेक्शन सोप, ऐसा करके आया। तो अब ये जो आपको लाइफ बॉय साबुन दिख रहा है, हर साबुन की अपनी अपनी एक पहचान है। तो साबुन में क्या होना चाहिए, सबसे पहले कीटाणुनाशक मिले होने चाहिए ताकि कीटाणुओं को समाप्त कर सके। ये साबुन चिकना होना चाहिए और मुलायम होना चाहिए, समझिए मेरी बात, साबुन चिकना होना चाहिए और साथ ही साथ मुलायम होना चाहिए। अगर साबुन चिकना और मुलायम नहीं है तो वो हमारे किसी काम का नहीं है, शरीर में लगाओगे तो उससे नुकसान ही होगा। साबुन में बहुत ज़्यादा क्षार नहीं होना चाहिए, क्योंकि क्षार जो होता है वो त्वचा और वस्त्रों के लिए क्या है, हानिकारक होता है। अब मैं आपको बता दूं, जितने साबुनों में सोडियम होगा वो नहाने के लिए काम नहीं आएंगे, वो कपड़े धोने के काम आएंगे। जितने भी मैंने अभी तक बताया है ना, उसमें से जिसमें कपड़े धोने के काम आएगा सोडियम वाला, जिस साबुन में पोटेशियम होगा वो नहाने के काम आएगा। बाकी आपकी मर्जी कि आपने घड़ी डिटर्जेंट पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो, है ना। तो पता चला वैसा करने लगे तो आपने जो है नहाने में भी भैया घड़ी डिटर्जेंट इस्तेमाल कर लिया, क्या होगा, कोई बात नहीं, त्वचा और साफ हो जाएगी। आजकल वैसे भी ठंड में लगा लगा के बॉडी लोशन खूब चिकना कर लेते हैं शरीर को और फिर बदबू आती रहती है, होता है ना। तो पता चला लगा लिया भैया नहाने वाला साबुन, ठीक है। बात समझ में आ रही कि नहीं सबको क्लियर? ठीक है, आगे इतनी बात क्लियर समझ में, चलो आगे चलते हैं। अब इसमें जल की मात्रा 10% से अधिक नहीं होनी चाहिए। साबुन जो होता है ना, अब इस पॉइंट में बड़े बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि यार ये जल की मात्रा 10% से अधिक नहीं होनी चाहिए, इसका तो मतलब ही नहीं समझ में आया। बेटा साबुन में पानी होता है, जल होता है, है ना, कितना परसेंट नहीं होना चाहिए, 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए पानी। अब आप सोचोगे तो सूखा सूखा होता है, इसमें तो होता ही नहीं है, होता है।
पानी होता है इसमें, तभी तो मुलायम बना रहता है वो। समझिए मेरी बात को, ठीक है? इतनी बात क्लियर हुआ है ना? हाँ, साबुन सॉफ्ट क्यों होता है? साबुन सॉफ्ट क्यों होता है? इसमें पोटेशियम होता है, सोडियम होता है, जिसकी वजह से वो सॉफ्ट होता है, है ना। सॉफ्ट बनाने के लिए हम और बहुत सारी चीज़ों का उपयोग कर लेते हैं। अगर सॉफ्ट साबुन नहीं होगा तो हमारी त्वचा क्या होगी? खराब हो जाएगी, है ना। समझ गए मेरे प्यारे बच्चों? चलते हैं आगे, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, अब हम बात करते हैं अपमार्जक क्या होते हैं, यानी डिटर्जेंट क्या होते हैं। अब आपके मन में सवाल आया होगा, जब साबुन जैसी इतनी अच्छी चीज़ है तो फिर अपमार्जक की हमें जरूरत क्यों पड़ी, अपमार्जक का क्या काम बचा फिर? सुनो मेरी बात, जो हमारे अपमार्जक होते हैं वो कठोर जल में भी काम आते हैं। अब मान लो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो समुद्री इलाका की तरफ रह रहे हैं और वहां पे अपमार्जक डिटर्जेंट पाउडर वो नहीं है, तो कपड़े बेचारे कैसे धोएंगे? और साबुन की तुलना में अपमार्जक जो हमारे होते हैं वो अच्छे क्यों होते हैं, अपमार्जक अच्छे क्यों होते हैं, ये सारी चीजें भी हम आगे पढ़ेंगे। देखो पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि अपमार्जक क्या होता है। जैसे अभी हमने देखा था कि लंबी श्रृंखला वाले यानी बड़ी बड़ी सी सत्रह एच पैंतीस श्रृंखला वाले मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के, है ना, सोडियम तथा पोटेशियम लवण साबुन कहलाते हैं। वैसे ही लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्लों के अमोनियम तथा सल्फोनेट लवण, बस आपको इतना याद करना है कि लंबी श्रृंखला वाले कार्बोक्सिलिक अम्लों के अमोनियम या सल्फोनेट लवण अपमार्जक कहलाते हैं। अपमार्जक की लंबी हाइड्रोकार्बन श्रृंखला का निर्माण तेल या वसा से ना करके, अब इसमें जैसे हमने तेल और वसा से क्या किया था, साबुन बनाया था ना, तेल वसा से नहीं बनाएंगे, पेट्रोलियम से बनाएंगे। बात समझ में आ गई है? किससे निर्माण करेंगे इसका हम? पेट्रोलियम से हम लोग इसका निर्माण करेंगे। आ गई इतनी बात क्लियर समझ में? अब उसके बाद इसका एक उदाहरण है हमारे पास अपमार्जक का, सी अट्ठारह एच उनतीस और उसके बाद N A O, N A O three और एस। अब आपको हम बात बता दें, ये फॉर्मूला सर ने बता तो दिया है लेकिन आज तक पूछा नहीं गया है, आज तक नहीं पूछा गया है, तो इसलिए सिर्फ इतना पूछा गया अपमार्जक क्या होते हैं और पहली लाइन आपको लिखना है, दूसरी लाइन लिखना है, इसके सिवा ये सब नहीं पूछा गया है, लेकिन फिर भी हम आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं, ठीक है। ये सल्फोनेट लवण है, ओके, बस इतना जान लो अभी। इसके बाद है हमारे पास कि साबुन से अधिक अपमार्जक के क्या लाभ होते हैं।
अपमार्जक क्यों अच्छा है? आपने देखा था साबुन कठोर जल में फेल हो जाता है, उस वक्त कौन काम आएगा? साबुन से बड़ा बाहुबली कौन? अपमार्जक। तो अब देखो अपमार्जक क्या होता है, साबुन की अपेक्षा अपमार्जक के अधिक अधिक लाभ हैं। क्यों? ये कृत्रिम अपमार्जकों के निर्माण के लिए वनस्पति तेल या वसा की जरूरत नहीं पड़ती। अब मान लो भैया हमने जो वसा जिसको हम खा हम खाने में इस्तेमाल करते हैं, फैट या ऑयल, वो साबुन बनाने में जा रहा है, है? साबुन बनाने में जा रहा है। डव साबुन, आलमंड, पियर्स, बादाम का इस्तेमाल कर रहे हैं, खा तो पा नहीं रहे हैं और बादाम साबुन बनाने में काम आ रहा है। सोच कर देखिए एक बार। तो इससे क्या होता है कि अपमार्जकों के निर्माण के लिए तेल और वसा की जरूरत नहीं पड़ती, इसलिए अच्छे हैं। ये मानव खपत में तेल और वसा की बचत करते हैं। समझ गए? अब तो नहीं भूलोगे ना, इतनी बात समझ में आ गई। इसके बाद दूसरी चीज, अपमार्जकों का प्रयोग कठोर जल के साथ भी कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि जब साबुन वहां फेल हो गया था तो कठोर जल के साथ साबुन का प्रयोग जबकि हम नहीं कर सकते, लेकिन हम इनका कर सकते हैं क्योंकि सफेद और धुंधला पदार्थ नहीं बनाएंगे कठोर जल के साथ। यहां तक क्या आप लोगों को मेरी बात समझ में आई है कि नहीं? ठीक है, आ रही इतनी बात? हाँ, जो आपके घर में डिटर्जेंट पाउडर इस्तेमाल होता है उसको हम, या यही हमारा डिटर्जेंट पाउडर है, है ना, जो आप अपने घर में घड़ी पाउडर और ये सारे टाइड और ये सब यूज़ करते हो ना, ये सब यही है। ठीक है बच्चों, अगर हम अपने डिटर्जेंट को हाथ में लें तो हमें गर्माहट क्यों महसूस होती है? हमें गर्माहट क्यों महसूस होती है? आपने कभी इसके बारे में सोचा है? देखो, जब हम डिटर्जेंट को हाथ में लेते हैं तो हमारे हाथ में जो हमारे हाथ में जो नमी है उससे वो अभिक्रिया करता है, उससे वो अभिक्रिया करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, उष्मा जो होती है ना, वो क्या होती है, उत्सर्जित हो रही है, जिसकी वजह से हमें वो गर्म गर्म महसूस होता है। समझ गए? चले, तो उम्मीद है यहां तक आप लोगों को समझ में आया होगा। अब आखिरी पॉइंट है हमारा आज के सेशन का कि साबुन और अपमार्जक में आखिर अंतर क्या है, इसके बारे में बात करते हैं कि साबुन और अपमार्जक में आखिर क्या अंतर है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। ठीक है, साबुन और अपमार्जक में क्या अंतर है, देखो ध्यान से देखना। सबसे पहले हम क्या बात करते हैं कि ये तो सोडियम और पोटेशियम लवण होते हैं अम्लों के, वशी अम्लों के। ये क्या होते हैं, सल्फोनिक अम्लों के सोडियम और पोटेशियम लवण होते हैं।
साबुन में हम ये वाला समूह इस्तेमाल कर देते हैं, है ना, और इसमें हम ये वाला समूह इस्तेमाल करते हैं। कठोर जल, अम्लीय जल, लवणीय जल के साथ साबुन अच्छे से बिहेव नहीं करते, लेकिन इनके सब के साथ हमारा कठोर जल के साथ हो, अम्लीय जल हो, लवणीय जल हो, सबके साथ ही हमारा बिहेव कर जाएगा। अच्छा, आपसे एक क्वेश्चन हम पूछते हैं और आप इसका आंसर करना मेरे प्यारे बच्चों। मान लीजिए कि आपके हाथ में कोई तेल लग गया है, ऑयल, है ना। कौन सा तेल लगा है मैं आपको बता रहा हूं। चलो, जो गाड़ी में मोबिल वाला तेल होता है ना, वो लग गया, काला वाला। अब आप नहाने वाले साबुन से उसको रगड़ रगड़ के साफ कर रहे हो, साफ नहीं हो रहा है। लेकिन जैसे ही डिटर्जेंट लाते हैं और हम धुलते हैं, साफ हो जाता है। सोचिए, जल्दी साफ हो गया, क्यों? क्योंकि डिटर्जेंट क्या है, ज़्यादा अच्छा है। समझ गए? अगला देखो, ऊनी कपड़ों में साबुन जो है सही से काम नहीं करता, लेकिन अपमार्जक जो है ऊनी कपड़ों में बहुत अच्छा काम करता है, क्योंकि ऊनी कपड़े क्या होते हैं, दिखने में लगता है कि नहीं गंदे नहीं हुए, लेकिन जल्दी गंदे हो जाते। ये ये जो ब्लेजर वगैरह ये सब है, सोचिए अभी सफ़ेद कपड़ा एक दिन नहीं चलता और ये सब हम महीनों पहने रहते हैं और गंदे नहीं होते। रीज़न है ना उनके पीछे का कि ये क्या करते हैं ना, धूल मिट्टी को इतना एब्जॉर्ब करते रहते हैं और पता नहीं चलता। साबुन हमारी त्वचा के लिए हानिकारक नहीं है, लेकिन ये हमारी त्वचा के लिए क्या है, हानिकारक है। ये जल में घुलने में समय लेते हैं। साबुन को अगर जल में घोलोगे तो समय लेंगे। ये जल में बहुत तेजी से घुलते हैं और तीव्रता से घुलते हैं, तो अक्सर ये पेपर में क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, ये था आज का सेशन। हम लोगों ने साबुन पढ़ा, हम लोगों ने साबुन पढ़ा। एक मिनट में मैं पूरा रिवाइज कर देता हूँ आप लोगों को क्या क्या बताया मैंने। सबसे पहले मैंने बात की कि साबुन क्या होता है। ध्यान से मेरी बात को सुनते जाना और समझते जाना। पहली चीज़ हमने बात की कि साबुन क्या है। पहली लाइन, उच्च अणुभार वाले मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवणों को साबुन कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमने देखा कि sodium stearate and sodium palmitate is the example of the soaps. इनके हमने फॉर्मूले बताए। इसके बाद हमने देखा कि साबुन का निर्माण कैसे करते हैं। जब किसी भी वसा को हम क्षार के साथ अपक्रिया कराते हैं तो क्या होता है, एक ग्लिसरॉल बनता है और साथ ही साथ साबुन बनता है। मैं थोड़ा लाइट कम कर दूं, चलो देखते हैं, अभी दिक्कत होगा तब करूंगा। ठीक, ग्लिसरॉल और साबुन बनता है। इसके बाद साबुन के अणु की संरचना हम देखेंगे। साबुन के अणु की संरचना में हमने देखा कि इसके दो भाग होते हैं। एक भाग होता है हमारा जल विरोधी और दूसरा होता है जल स्नेही।
जो भाग हमारा जल विरोधी होता है उसको हम अध्रुवी हाइड्रोकार्बन भाग बोलते हैं। जो जल स्नेही होता है उसको हम ध्रुवी हाइड्रोकार्बन भाग बोलते हैं, और जो ध्रुवी होता है वो जल स्नेही होता है, ठीक। और जो जल स्नेही होता है वो वसा विरोधी होता है। इसके बाद हमने देखा कि साबुन की स्वच्छीकारक क्रिया क्या है। हमने देखा कि साबुन की स्वच्छीकारक क्रिया में साबुन को जब जल में घोला जाता है तो वो दो भाग में टूट जाता है। पहला भाग उसका जलरागी होता है, यानी कि हम कह सकते हैं कि जल स्नेही, और दूसरा भाग जल विरागी, जिसको हम हाइड्रोकार्बन श्रृंखला बोल देते हैं, जो कि आपको ये दिख रहा है और ये ये दिख रहा है। अब इसको हमने देखा कि जब साबुन को जल में घोला जाता है तो वह तेल की बूंद की तरफ इसका कौन सा वाला भाग जाता है, जो वसा स्नेही है, इसका मतलब जल विरोधी वाला भाग इसकी तरफ जाता है, जबकि ये वाला भाग जो है इसके दूर आता है। फिर उसके बाद जैसे ही हम इसको जल में घोलते हैं, किसको जल में घोलते हैं, साबुन को, ये क्या करता है, मिसेल बना लेता है। और जब ये मिसेल का निर्माण करता है और फिर हम पानी डालते हैं तो वो साफ होके मैल निकल जाता है। ये चीज़ें यहाँ पर लिखी हमने। इसके बाद हमने देखा कि साबुन की क्या-क्या कमियां हैं। साबुन कठोर जल के साथ क्या करता है, प्रयोग नहीं कर, आ, किया जा सकता, क्योंकि कठोर जल के साथ ये सफ़ेद और धुंधला पदार्थ बनाता है। ये चीज़ हमने देखी, क्योंकि कठोर जल में कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन उपस्थित होते हैं और कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन सफ़ेद सफ़ेद धुंधला पदार्थ बनाते हैं। इसके बाद हमने देखा कि अच्छे साबुन के क्या-क्या गुण हैं। पहले हमने देखा कि साबुन में 10% से ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए। दूसरा पॉइंट हमने देखा कि साबुन में क्षार नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो क्षार होते हैं वो हमारी त्वचा के लिए हानिकारक है। ठीक है, बहुत ज़्यादा क्षार नहीं होना चाहिए, थोड़ा बहुत तो इस्तेमाल करते ही है। इसके बाद है साबुन चिकना और मुलायम होना चाहिए। अगर साबुन चिकना और मुलायम नहीं है तो हमारी त्वचा के लिए वो हानिकारक है। इसके बाद हमने देखा कि साबुन जो है ना जर्म प्रोटेक्शन वाला भी होना चाहिए, मतलब कीटाणुनाशक भी होना चाहिए, कीटाणुनाशक पदार्थ उसमें मिले होने चाहिए, ताकि जो हमारे शरीर में जर्म है, हाँ जर्म्स हैं, तो उनको सभी को हटा दिया जाए। ठीक, दूसरी बात हमने देखी कि अपमार्जक क्या होते हैं। साबुन हमने देखा था कि उच्च अणुभार वाले मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के पोटेशियम और सोडियम लवण होते हैं। यहाँ पे हमने देखा कि कार्बोक्सिलिक अम्लों के अमोनियम या सल्फोनेट लवण हैं। ये हमारे सल्फोनेट हैं, वो कैसे थे? वो हमारे मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम और पोटेशियम लवण थे, यहाँ उल्टा है। इसके बाद हमने देखा कि साबुन से अधिक अपमार्जक क्यों लाभकारी है, तो हमने ये देखा कि साबुन को कठोर जल में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, लेकिन अपमार्जक को कठोर जल में इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हमने देखा कि जो हमारे साबुन होते हैं उनको बनाने में तेल और वसा की जरूरत पड़ती है, जबकि अपमार्जक को बनाने में तेल और वसा की जरूरत नहीं पड़ती है। इसलिए साबुन क्या करते हैं, मानव की खपत को बहुत ज़्यादा लेते हैं, यानी तेल और वसा का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है, और जबकि अपमार्जक में ऐसा नहीं होता, इनको पेट्रोलियम से बनाया जाता है। इसके बाद हमने साबुन और अपमार्जक के बीच में अंतर देखा, चार अंतर देखे और सबके बारे में हमने एक एक पॉइंट बताया है आपको। अब मुझे बताओ जल्दी से, एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आते हैं ये हमने आप लोगों को बहुत पहले से बता रखा है कि साबुन की अभिक्रिया पूछ सकते हैं अलग से, आपसे पूछा जा सकता है साबुन किसे कहते हैं, साबुनीकरण अभिक्रिया क्या होती है, ऐसे क्वेश्चन आएंगे। मैथ का क्लास रात में आठ बजे होता है, आठ बज गए हो तो पता ही है, मैं पढ़ा दूं अभी। कल कोई भी क्लास नहीं होगी, कल आप लोगों को रिवीजन करना है। आदित्य स्क्रीनशॉट लेना है ले लो बेटा, स्क्रीनशॉट जिसको भी लेना है ले लो। एक बच्चा पूछ रहा है जब हम कोलगेट करते हैं तो क्या होता है? कोलगेट करते हैं तो दांत साफ हो जाते हैं, और क्या होता है? क्योंकि जो कोलगेट करते हैं वो क्षार होता है, मुंह में हमारे अम्ल होता है, जब हम सुबह सो के उठते हैं तो अम्ल का निर्माण हो जाता है और इसी तरीके से दांत साफ हो जाते हैं। एक बच्चा पूछ रहा है साबुन का रिएक्शन बताइए, पहले बता चुके हैं, सेशन को शुरू से देखिए। अगला चैप्टर कौन सा पढ़ाएंगे अभी हमने बिल्कुल भी सोचा नहीं है, पोल करेंगे उसके बाद डिसीजन लेंगे। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को, और मेरी बात बहुत अच्छी तरीके से सुनिएगा आप लोग। एक बार फिर से मैं आप लोगों को एक बात बोलना चाहता हूँ, ध्यान से मेरी बात को प्लीज़ और प्लीज़ सुने। होमवर्क है कि जितना हो सके अच्छे से रिवाइज करें। अपने सवाल पूछ चुके हो आप लोग। एक सभी को मेरी तरफ से छोटी सी एडवाइस, छोटी सी एडवाइस ये है कि आप लोग जितना हो सके अच्छे से मेहनत कीजिए। साइंस के सारे चैप्टर और मैथ के सारे चैप्टर प्लेलिस्ट में अवेलेबल हैं। लगातार आप लोगों के मैसेज आते हैं, लगातार आप लोगों की कॉल आती हैं, लगातार आप लोगों के डिमांड होती है कि सर तेरह नंबर चैप्टर कब पढ़ाएंगे, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव पहले से पढ़ा चुके हैं, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको, जाके देख सकते हैं। जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है जाके ज़रूर पढ़िए। आप लोगों के क्वेश्चन आते हैं कि साइंस में सिलेबस कब तक पूरा होगा। मैं आप लोगों को फिर बता दूं, साइंस में सिलेबस आज से बीस दिन पहले ही पूरा हो चुका था अनुवांशिकता को छोड़कर, ठीक है। तो जाके जल्दी से जितना हो सके अच्छे अच्छे से कवर कर लो उसको।
अब कुछ दिनों के बाद वन शॉट रिवीजन भी स्टार्ट होगा। एक जैसे हम साइंस में जोश 2.0 की सीरीज़ लेकर आए हैं, वैसे सॉरी मैथ्स में जीरो पॉइंट जोश 2.0 की सीरीज़ लेकर आए हैं, वैसे ही मैथ्स में भी, अरे यार मैथ्स में जोश टू पॉइंट जीरो का सीरीज़ जैसे आया है, वैसे ही साइंस में भी कुछ सीरीज़ वगैरह आएगा और हम लोग अच्छे से पढ़ाई करेंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच। और फिर मैं आप लोगों से एक बार बोलना चाहूँगा कि क्लास जिस समय चलती है डिस्टर्बेंस ना किया करें, नहीं तो हम एक एक को ब्लॉक करेंगे, फिर आप लोग बोलोगे कि सर मुझे ब्लॉक कर दिया, ये कर दिया। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, बच्चे हैं, बच्चे बनकर रहिए मेरे प्यारे बच्चों। आप लोगों का को मैं हमेशा सपोर्ट करता हूँ, हर चीज़ के लिए मैं हेल्प करता हूँ आप लोगों की, तो प्लीज़ और प्लीज़ आप अच्छे बनकर रहें, गंदे बच्चों की तरह बिहेव ना करें। ओके, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। जो भी मन में क्वेश्चन हो कमेंट कर दीजिएगा, उसका सभी का रिप्लाई मैं करूँगा। Thank you so much.